Hello everyone and welcome back to another video of the graph series. आज हम डिस्कस करेंगे directed graph cycle using toposort. अगर आपको toposort नहीं पता है तो प्लीज़ पुरानी वीडियो जाके देख लो, मैंने ऑलरेडी एक्सप्लेन कर दिया है। आज की वीडियो बहुत छोटी होने वाली है, मैं बस आपको इंट्यूशन बता करके, कोड दिखा करके भाग जाऊंगा, ठीक है। बहुत ही सिंपल प्रिसाइज कोड है, बट अगर आपने रैंडमली यूट्यूब से वीडियो खोली है तो आपको समझ नहीं आएगा, मैं पहले बता दे रहा हूँ। मेरे को गाली देने से अच्छा है प्रीवियस वीडियो देख लेना। ओके, तो क्वेश्चन है directed graph cycle, given a directed graph with v vertices numbered from 0 to v minus 1 and e edges, check whether it contains any cycle or not. Okay, now let's understand the logic first. तो आज हम एक टर्म सीखेंगे जो कि ऑलरेडी हम कई बार सीख चुके हैं, बट आज इसे थोड़ा सा डेप्थ में देखते हैं, and that is called DAG, यानी कि directed acyclic graph. Okay, now आपकी toposort क्या होती है? toposort आपका टोपोलॉजिकल ऑर्डर होता है ऑफ edges. जैसे कि अगर एज है यू से वी तक तो U should appear before V, ठीक है, ये आपका टोपोलॉजिकल ऑर्डरिंग होती है। एग्जैक्ट डेफिनेशन क्या है वो आप प्रीवियस वीडियो में जाके देख सकते हो, इंटरनेट पे देख सकते हो, जैसा भी आपको फिजिबल लगे, बट ले दे करके डेफिनेशन का मतलब यही होता है। ओके, now toposort आपकी खाली DAG पे अप्लाई हो सकती है, डायरेक्टेड एसाइक्लिक ग्राफ में अप्लाई हो सकती है। वाई इज इट सो? क्योंकि अगर आप अनडायरेक्टेड ग्राफ के केस में जाओगे तो आप इनफाइनाइट लूप में फंस जाओगे और वो कभी भी मतलब you know A B के पीछे बी ए के पीछे ऐसा कुछ लॉजिक आ जाएगा, तो you can not solve it, right. इसलिए अनडायरेक्टेड ग्राफ में टोपोलॉजिकल ऑर्डरिंग नहीं होती है, इसलिए ग्राफ क्या होना चाहिए, डायरेक्टेड होना चाहिए। देन अगर आपके ग्राफ में cycle है तो फिर नहीं हो सकता, जैसे कि let's see this example A B B C, ठीक है, एंड सी ए। अब इसमें क्या टोपोलॉजिकल ऑर्डरिंग लगाओगे, तुम लिखोगे ए ए बी के पहले आएगा बिकॉज ए से बी पे एज जा रही, फिर तुम कहोगे बी से सी पे एज जा रही तो बी सी के पीछे आएगा, बट अब सी ए के पीछे आ रहा है, अब सी को कैसे, मतलब ए को इधर कैसे लेके आओगे, ए को इधर लेके आओगे तो बी ए के पीछे हो गया, तो ये लॉजिक गड़बड़ हो गया, ठीक है। इसलिए आपके ग्राफ में cycle भी नहीं होनी चाहिए। तो एक चीज़ बहुत क्लियर है कि toposort कब लगा सकते हैं, जब हमारा ग्राफ क्या हो, डायरेक्टेड हो एज वेल एज एसाइक्लिक हो। बस यहीं से हमें हिंट मिल गया, ठीक है। नाउ लेट्स अंडरस्टैंड, मैंने यहाँ पे थोड़ा सा पैराग्राफ लिखा है बट मोटा मोटा वही है जो मैंने अभी आपको समझाया है। If a graph can not be represented in topological order then there can be only two reasons. Reason number one, आपका ग्राफ अनडायरेक्टेड होगा। रीजन नंबर टू, आपके ग्राफ में cycle होगा, ठीक है। तो इससे हमें क्या कंक्लूजन uh, मिलता है कि if a graph is directed, मतलब मैंने कंडीशन वन को फॉल्स कर दिया, मैंने कहा मेरा ग्राफ डायरेक्टेड है और मैंने उस पर toposort लगा दिया। डायरेक्टेड ग्राफ में toposort लगा रहे हो, toposort नहीं आ रहा है, इसका क्या मतलब है, उस ग्राफ में cycle है, कंडीशन नंबर टू। ये यहाँ पे लॉजिक है। How to find if directed graph है cycle, apply topo If toposort cannot be generated, then graph is said to have a cycle. Okay, simple precise logic. Okay, and इसके पेड कोर्स में आई थिंक तुम लोग दो तीन हज़ार रुपये तो देते ही होगे, ठीक है, और यही सीखते हो, सेम चीज़ सीखते हो, लेकिन कितना पैसा दे के सीखते हो। चलो कोड दिखाते हैं। ओके, सो ये है हमारा कोड। toposort वाला कोड कौन सा है जो मैंने लास्ट वीडियो में आपको स्क्रैच से लिख के दिखाया था, पूरा समझाया था, ठीक है, इसलिए इस वीडियो में नहीं सिखा रहे हैं। अ, सबसे पहले आप क्या करते हो, हर एक नोड की इन डिग्री निकालते हो, ठीक है, उसके बाद जितने भी जीरो इन डिग्री वाले हैं उन्हें अपने क्यू में डालते हो, फिर एक एक करके एक एक एज रिमूव करते जाते हो तो इन डिग्री माइनस होती रहती है। जिस जिस नोड की सारी डिपेंडेंसीज खत्म हो जाती है, मतलब उसकी इन डिग्री जीरो हो जाती है, आप उसे क्यू में डालते रहते हो। फाइनली जब आपका क्यू एम्प्टी हो जाता है तो आपके रिजल्ट वाले एरे लिस्ट में आपका टोपोलॉजिकल ऑर्डर होता है, ठीक है। अब मान लेते हैं हमारे ग्राफ में साइकिल है या फिर हमारा ग्राफ अनडायरेक्टेड है, यानी कि toposort जनरेट नहीं हो सकता, तो जो आपकी एरे लिस्ट है इसका साइज आपका वी से कम होगा। वी मतलब, मतलब आपके लिस्ट में, एरे लिस्ट में टोटल नंबर ऑफ नोड्स नहीं आ पाएंगी, कुछ ना कुछ बच ही जाएगा, ठीक है। तो उस केस में हम क्या करेंगे, हम रिटर्न कर देंगे ट्रू। ट्रू मतलब कि यहाँ पे क्या है, साइकिल है, ठीक है। ये लास्ट वीडियो का कोड है, बिल्कुल सेम। एंड देन यहाँ पे एक छोटा सा पॉइंट मैंने आपको बताया कि आप एरे पे जाके चेक कर सकते हो, अगर आपको टोपोलॉजिकल ऑर्डर प्रिंट करना है तो ठीक है, otherwise you can return false, मतलब ग्राफ में साइकिल नहीं है, ठीक है। इसका क्या मतलब है कि टोपोलॉजिकल ऑर्डर जनरेट हो चुका है। तो GFG का जो फंक्शन था वो था इस साइक्लिक, इन्होंने वी पास किया था, एडजेसेंसी लिस्ट पास करी थी, मैंने toposort कॉल कर दिया वी एन एडजेसेंसी के साथ, ठीक है। अब इसकी टाइम एंड स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी आप मुझे कमेंट करके बताओगे, why, because this is exactly same, जो टाइम कॉम्प्लेक्सिटी आपकी toposort की होगी वही इस मेथड की भी होगी, ठीक है। सो बस ये था आज की वीडियो में। आई होप तुम्हें आज की वीडियो पसंद आई होगी, और अगर आई है तो क्या करना है, इस वीडियो को लाइक करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है। मैं मिलता हूँ तुमसे कल, तब तक के लिए bye bye and take care.